मेंगो कुल्फी बनाने के लिए एक आम को मैंने चोटो चोटो टुकडों में काट लिया है पांच चमच मैंने पिस्वी चीनी ली है एक कटोरी क्रीम और एक कटोरी मलाई ली है इन सबको हम मिक्सी में ब्लैंड कर लेंगे को मैंने ब्लैंड कर लिया है फिर हम पिल्फी मॉड लेंगे पहले नीचे प्रदाम डाल देंगे और कुछ में कटो ही चैरी डाल देंगे फिर इично भर ये सबी कुलफी मोड़ मैंने भर लिए हैं इसे एक बार ही टैप कर लेंगे और बंद करके इसे 6-8 घंडे के लिए फ्रिजर में जमने के लिए रख देंगे 8 गंटे बाद मैंने कुल्फी मॉल्ड को फ्रिजर में से निकाला है यह अभी जम चुकी है इसे हम कुछ दिर पानी में रखेंगे कुल्फी को हम मॉल्ड में से निकाल लेंगे अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे इसके ऊपर जाएं तो थोड़ा से रोज और खर सिरफ डाल सकते हैं हमारी मेंगो कुल्फी बनके त्यार है थैंक्स और वाचे जाएं